वैशाली सदर हॉस्पिटल में मां के पास से तीन बर्षिय बच्ची के गायब हो जाने का मामला सामने आया है लेबवार में भरती महिला से मिलने आई उसकी सास अपनी पाती के साथ आई थी पोती को उसकी मां के पास छोड़कर नीचे गर्म पानी लेने गई इतने में बच्ची गायब हो गई वैशाली बिहार के वैशाली में सदर अस्पताल से तीन बर्षिय बच्ची गायब हो गई इसके बाद अस्पताल में अफ्रा तफ्री मच गई बताया गया कि सोनपुर थाना क्षेत्र की रहने वाले गोल्डन खान की पत्नी को डिलीवरी के लिए हाजीपुर सदर अस्पताल लाया गया था यहां उसे एक पुत्र हुआ जच्चा बच्चा की देखरेख में उसकी दादी चंदा बानो लगी हुई थी उनके साथ उनकी तीन वर्षिय पोती गुड़ा भी मौजूद थी डॉक्टरों के निर्देश अनुसार चंदा बानो मरीज के लिए गर्म पानी लेने लेबवार्ट से नीचे आई थी उन्होंने अपनी पोती गुड़ा को भी साथ चलने को कहा था लेकिन बच्ची अपने नवजात भाई के साथ रहने की जिद करके वहीं रुक गई चंद मिन्टों बाद जब चंदा बनो गर्म पानी लेकर लेबवार्ट में पहुची तो गुड़ा को गायब पाया जो बच्चा गवड़ा है जो बच्चा गवड़ा है देखे आँ है तो दूढ़ है पानी जरम लेने के लिए तो बितर गरम किया है पानी करकर दिया है उसको बोला लर्किया करके चलेगी नीचे तो ना जांगे हम बारू के पास रहें क्या लग रहा बच्चा कहां कि आओगा गुम हो गया अब इधरे से नीकली अब कहां गई हम लोग का जाने गई कितने देशी चानमीन आप लोग कर रहें दू घंटा हो गया हम लोग कर रहें यहां जो शुरक्षा में तैनात गाड़ है वो लोग सी कंप्लेंड नहीं किया किया हम यहां इज किया है जै वोग कर प capt splash है बेलाधने हुरक्षा में में पना座ारे संपरी किस्वाश। झारर को फचैशा आवार है जग दो झालें जदाने ह।